Hello dear student, how are you? आज किस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 12 Accountancy का Case Close Statement Basically, आज इसका 4th lecture है, यानि 4th class है पहले के वीडियो में हम लोगों ने Complete Case Close Statement के Introduction को पढ़ लिया Second class में हम लोगों ने Operating Activities क्या होता है, उसके Concept उसके Proper Format को पढ़ा Third video में हम लोगों ने Case Operating Activity Indirect Method के Question No.6 से लेकर के Question No.11 तक के सारे Questions को Detailed में किया, और मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैंने आप लोगों के लिए जो Question छोड़ा था उन सारे Questions का आप लोगों ने Answer नीचे Comment करके बताया, इसका मतलब है कि आप सभी लोग पढ़ रहे हैं आज किस वीडियो में हम लोग Operating Activity Indirect Method को खत्म करते हैं और हम लोग आज Question No.12 से लेकर के Question No.16 सी तक पढ़ते हैं और Basically Book में 12, 13, 14, 15, 16 A, 16 B और 16 C बस इतना ही Operating Activity का हम लोगों को Question दिया है, 16 सी के बाद से आगे Investing Activity आएगा तो आज हम लोग Operating Activity Indirect Method को खत्म करते हैं कोई SI student अगर इस वीडियो को देख रहे हैं जिन्होंने इससे पहले के कम से कम दो वीडियो जिसमें एक Operating Activity का Format और दूसरा Question No.6 से लेकर के 11 तक के वीडियो को नहीं देखाए तो मैं कहूंगा कि पहले उन वीडियो को देख लो उन सबका लिंक उपर आई बटन में आते जाएगा वहाँ से देख लेना उसके बाद जो है इस वीडियो को देखना ठीक है ताकि आपको प्रोपर तरीके से Operating Activity Indirect Method का proper format आखिरकार याद हो क्योंकि इस वीडियो में हम लोग जल्दी जल्दी करके वह सारे questions को हम लोग basically पढ़ेगे ठीक है सर जी चलो आओ तो स्टार्ट करते हैं अब सबसे पहले जो है brightness बड़ा कम लग रहा है गया ना ठीक है चलो जी आओ तो सबसे पहले हम लोग question उठाते हैं और यह हम लोगों का question number जो है वो 12 है ठीक है अच्छा से देखते है question number 12 में क्या बोल रहा है देखो बोल रहा है question में calculate case flow from operating activities ठीक है और जैसे हम आप लोगों को पहले भी बोल रहे थे हमेशा याद रखना question में अगर activity method mention नहीं करेगा तो हम लोग indirect method को apply करेंगे और बार बार बुलते हैं year देखना यहां 31 मार्च 2019 है 31 मार्च 2020 यह clear है यानि 19 जो है हम लोगों के लिए यह हम लोगों के लिए previous year है और 2020 जो है हम लोगों के लिए current year है तो हम लोग 19 से जो है वो 20 को compare करेंगे और देखेंगे कि कोण increase है decrease हुआ question में दे रखा है balance or profit analysis statement 30,000 से 35,000 हो गया यानि पहले 30,000 था अब 35,000 हो गया यानि कि 5,000 रुपया का profit हुआ है general reserve आपका 10,000 से 15,000 है हम सबको पता है general reserve को हम दो जगा दिखा सकते हैं पहला profit में aid कर सकते हैं और दूसरा non operating expenses analysis में दिखाते हैं तो हम non operating expenses analysis में दिखाएंगे 10 से 15,000 हो गया आप टे standing expenses हम लोगों के लिए क्या होता है सर्जी current liability होता है 5000 से 3000 रुपया हो गया यानि 2000 रुपया से current liability घट गया 2000 से घटा है तो हम 2000 रुपया को क्या करेंगे माइनिस करेंगे क्योंकि रूल है decrease in current assets increase in current liability को aid करते हैं increase in current assets decrease in current liability को lase करते हैं गुडविल हम लोगों के लिए 2 condition होता है अगर गुडविल का amount decrease हुआ गुडविल घटा तो non operating expenses and losses में goodwill return up या decrease in goodwill के नाम से दिखाते हैं और अगर goodwill increase हुआ है तो उसको operating activity में न दिखाते हैं investing activity के outflow में हम लोग दिखाते हैं तो goodwill देखो यहां 20,000 से 10,000 रुपया हो गया तो goodwill घट गया है 10,000 से तो इसको हम लोग non operating expenses and losses यानि operating activity में दिखाएंगे credit disable हम लोगों के लिए current assist होता है भाई 40,000 से 35,000 हो गया तो 5,000 से current assist हम लोगों का घट रहा है current assist अगर decrease हो रहा है तो हम लोग इसको plus करेंगे 5,000 is it clear sir जी यहां तक clear हाँ यह तो पता चलिए लेकिन सबसे important चीज यहां पे नीचे देखो क्या बोला बोलगा question में an item of plant costing rupees 20,000 हम के पास एक company के पास जो है एक plant है 20,000 रुपया का having book value rupees 14,000 जिसका book value कितना है 14,000 अब सवाल आएगा कि sir cost price और book value क्या होता है simple सा बात है cost price का मतलब है कि उस सामान को बनाने में कितना रुपया खर्चा हुआ है और book value का मतलब है कि अभी वो सामान कितनी का बचा हुआ है और market value का मतलब होता है कि market में उसका कितना price है अगर कभी भी question में suppose कर लो कि अगर हम बोल रहे हैं कि suppose कर लो मेरे पास ये laptop का mouse है और हम बोल रहे हैं कि इस mouse को जो है हम 5000 रुपया में इसका cost 5000 है उन्हें दो लेकिन जो book value है यानि आज के समय का जो value है उसका 3000 है तो पहले का cost कितना था उसको हम नहीं देखेंगे हम book value को देखेंगे यानि कभी भी question में अगर cost price और book value दिया होगा तो आप हमेसा book value को लेके चलोगे ठीक है तो हमको ये 20,000 रुपया से हम लोगों को कोई मतलब नहीं होगा हम लोगों को मतलब होगा 14,000 हम लोगों के पास plant है 14,000 का watch sold for 18,000 ठीक है और इसको कितना में बेच दिया 18,000 बताओ 14,000 का plant को 18,000 में बेचा 14,000 का plant को 18,000 में बेचा ज्यादा में बेचा कितना रुपय ज्यादा 4,000 यानि 4,000 रुपया का profit हुआ है तो 4,000 non operating income and gain होगा ठीक during the year 2019-20 and depreciation return of 5,000 कितना रुपय depreciation है 5,000 तो ये non operating expenses and losses में होगा अब देखो दो तरीका है हम लोग चुकी पहले ही हर चीज को समझ चुके है तो हम इसको बनाने में आप लोगों का समय वेस्ट नहीं करवाएंगे हम सब चीज आप लोगों को detail में समझा देंगे जब question बनाने स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम लोग net profit receive during the year लिखते हैं ना डायरेक्ट डिटेल से amount कोलम में दिखा देना अब इसमें हम लोग एड करते हैं non operating expenses and losses तो देखो aid हुआ हम लोगों का यहाँ non operating items यानि basically non operating expenses and losses को aid की है यहाँ क्या क्या आएगा transfer to general reserve देखो 5,000, 10,000 से 15,000 हो गया यानि 5,000 रुपया का transfer to general reserve यह जुटेगा और देखो goodwill 20,000 से 10,000 हो गया 10,000 का goodwill return up हुआ है यह जुटेगा और plus यह जो 5,000 रुपया का depreciation हुआ है यह जुटेगा क्योंकि non operating expenses and losses में क्या किया जाता है rule याद है हम सबको पहले profit receive during the year लिखते हैं उसके बाद aid करते हैं हम लोग non operating expenses and losses less करते हैं non operating income and gain जो आता है वो operating profit before working capital change होता है उसमें aid करते हैं decrease in current assets, increase in current liability less करते हैं increase in current assets, decrease in current liability answer आ जाता है यह न करते हैं भई तो यहाँ पे profit है हम लोगों का 5,000 उसमें aid करेंगे transfer to general reserve aid करेंगे goodwill return up या goodwill decrease depreciation 5,000 और goodwill return up जो goodwill घटा है उसको दिखाए 10,000 सबको minus करकर के total जोड करके यह मेरा 25,000 रुपया क्या आया यह आया हम लोग कुछ नहीं आया है actual में इस 25,000 रुपया में घटाना है non operating income and gain non operating income and gain में देखो profit on sale of plant यह देखो यहाँ पे यह रहा हम लोगों का profit on sale of plant देखो हम लोगों का जो plant था वो plant हम लोगों का कितने का था 14,000 का plant कितना में बेचे थे 18,000 रुपया में तो 4,000 रुपया का हम लोगों को profit हुआ था ठीक है तो यह non operating income and gain में दिखाया profit on sale of plant 4,000 अब घटा है 25,000 में से 4,000 घटा तो 21,000 रुपया क्या निकल के आया operating profit before working capital chain 21,000 ठीक अब इसमें हम लोग aid करते हैं decrease in current assist, increase in current liability less करेंगे increase in current assist, decrease in current liability तो देखो दो ही चीज current assist, current liability दिया था एक outstanding expenses दिया था जो 5000 से 3000 हो गया तो 2000 से घटा था तो 2000 हम लोग minus करेंगे तो देखो 2000 रुपया यहां हम लोग क्या किये है minus किये है decrease in outstanding expenses के नाम से 2000 ठीक और इसके बाद aid क्या करेंगे एक देखो और हम लोगों का trade receable current assist होता है 35,000 से 40,000 से 35,000 हो गया 5000 से assist घट रहे current assist घट रहे तो पलस करेंगे 5000 तो 5000 पलस किये 21,000 रुपया में 5000 पलस किये तो 26,000 रुपया आया 26,000 में 2000 रुपया माइनिस किये तो यह 24,000 आया अग चुकि 24,000 पलस में आया है पलस में आया तो बोलेंगे case follow from operating activities और माइनिस में आता तो case used in operating activity इसलिए हम आप लोगों को बोल रहे हैं कि जो student पहले के videos को नहीं देखे अगर आप लोगों को अब तक अगर format नहीं पता तो पहले उन videos को देख लेना जिसमें पूरा detailed में समझाए है और 1 से 11, 6 से 11 तक का question को समझाए है और जो student उसको समझ गया है वो I hope इसको एक ही बार में समझ में आगया होगा आए समझ में format बहुत याद है बच्चा लोग format बहुत important है format कभी नहीं बूलना अगर format बूले तो खेला खतम format हमेशा याद रखना है आपको किसको जोड़ना है किसको घटन एक दम पूरा mind map में format छब जाना चाहिए इसके बाद question बनाना एक दब easy तरीके से जो है वो सब चीज बन जाएगा आए समझ में ठीक है चलो इसका solution question हो गया है इसका solution का भी screen suit ले लो हो गया ठीक है बनाना बनाने के बाद कोई विकत होगा हमें ना चलो आगे बढ़ते हैं next आते हैं हम लोग question number 13 पे देखो question number 13 पे क्या बोल रहा है बोल रहा है question पे calculate case flow from operating activities from the following ठीक है बोल रहा है profit made during the year 2 lakh 50,000 after considering the following items बोल रहा है farm को जो है वो profit हो रहा है कितना का 2,50,000 रुपया का farm को profit हुआ ठीक है चलो profit हो गया चीक है सर जी इसके बाद question में क्या क्या दिया है depreciation on fixed access 10,000 का amortization of goodwill amortization of goodwill का मतलब होता है goodwill return up घड़ गया ठीक है transfer to general reserve और profit on sale of land दिया है नीचे कुछ कुछ चीज और दिया गया है the following is the position of current accessibility, year बार बार year समझाते हैं यहां देखो 18 है यहां 17 तो year उल्टा दिया है हम लोग 17 से compare करेंगे 18 को और देखेंगे कौन increase या decrease हुआ तो बोल रहा है trade payable 15,000 से 10,000 हो गया देखो यहां से देखना 15,000 से कितना हो गया 10,000 यानि trade payable 5,000 रुपया से घड़ गया 5,000 रुपया से घड़ गया और trade payable होता है current liability तो हम भी घटा देंगे क्योंकि यह current liability है इसके बाद देखो bills receable हम लोगों के लिए current assist होता है 22,000 से 23,000 हो गया यह बढ़ गया current assist बढ़ रहा है तो हम लोग इसको घटाएंगे minus करेंगे हम लोग 1,000 ठीक prepared expenses यह हम लोगों का current assist होता है 6,000 से 4,000 हो गया यह भी 2,000 रुपया से घट गया तो हम भी 2,000 रुपया को क्या करेंगे घटा देंगे अब देखो जब question बनाने start करेंगे तो बहुत simple है कुछ नहीं करना है सबसे पहले question बनाते समय उपर में क्या लिखेंगे फिर aid करेंगे amortization of goodwill क्योंकि यह goodwill decrease हो रहा है फिर aid करेंगे transfer to general इदर यह तीन चीजों को हम लोग profit में क्या करेंगे aid कर देंगे इसको कर दिये इसके बाद less करेंगे हम लोग profit on sale of land इतना रुपया को 3,000 रुपया को less करेंगे तो plus minus करके जो amount आएगा उसको बोलेंगे operating profit before working capital change उसके बाद aid करेंगे decrease in current assets, increase in current liability less करेंगे increase in current assets, decrease in current liability यानि trade payable को हम लोग minus करेंगे 5,000 trade receable को plus trade receable को हम लोग घट रहे न भाई trade receable को हम लोग plus करेंगे 1,000 और prepared expenses को plus करेंगे 2,000 plus minus करके answer निकल करके आजाएगा बोलो समझ में आ गया ना किस तरीके से posting होता है बहुत simple है, question में कुछ नहीं दिया है 25,000 का profit दिया है कुछ non operating expenses and losses है एक non operating income and gain है और बाकी current assets और current liability है अब देखो same इसी चीज़ को देखो नीचे question में जो है वो solve क्या हुआ है देखो question में सबसे पहले यहाँ पे क्या mention है question में यहाँ पे लिखा गया है net profit देखो यह 2,50,000 का profit कहां से आया तो यह 2,50,000 का profit यह रहा question में जो दिया था अब उसमें हम लोग aid करेंगे transfer to general reserve aid करेंगे non operating expenses and losses उसमें सब दिखाना यह transfer to general reserve को अलग से दिखाया आप यहीं पे दिखाना general reserve यहीं से दिखाना 7,000 रुपया को यहीं दिखाना कोई फ़र्क नहीं पड़ता है तो 2,50,000 में 7,000, 10,000, 5,000 जूटेगा तो total हम लोगों का यानि total जूटेगा तो जूट करके कितना आएगा 2,62,000 इसमें हम लोग क्या लेस करेंगे हम लोग यह profit on sale of land 3,000 रुपया लेस करेंगे क्योंकि non operating income and gain है loss on fixed assessed को जोड़ा जाता है profit on fixed assessed को घटाया जाता है तो 3,000 रुपया को घटाएंगे तो घटा करके कितना आया यह 2,79,000 रुपया आया और यह क्या आया operating profit before working capital change जोड़ेंगे decrease in current assessed increase in current liability less करेंगे हम लोग decrease in current less करेंगे increase in current assessed decrease in current liability तो उपर यह current assessed current liability है उसको हम लोग उपर वाले को यहाँ पे देखो इन सब को इन सब को plus minus करेंगे नीचे इसके बाद जो है मेरा answer आ जाएगा देखो यहाँ पे प्रिपेड एक्सपेंसेज जोड़े हैं दो हजार रुपया का बिल रिसेबल को घटा आए हैं एक हजार रुपया का एक मिनिक रुको भई हम कुछ कोसेन नो गलत समझा दिये हैं ठीक है इसके बाद ये मेरा ट्रेड पेबल देखो ये घट गिया पाँच हजार का पुल्टा पुल्टा लिखे क्या ये अच्छा 22,000 से 23,000 हो गया था ना एक हजार रुपया से घटेगा ये बढ़ेगा ठीक है जोडने वाला एक आइटम है और घटाने वाला दो आइटम है ठीक पलस माइनिस करेंगे पलस माइनिस करके देखो मेरा एंसर निकल करेके कितना आया दो लाग पैंसट हजार चुकी पलस में आया तो बोले केस फोलो फ्रॉम ओपरेटिंग एक्टिविटी कुछ नहीं है बहुत सिंपल है बस आपको एक बार फोर्मूला याद रखना है बनाना बन जाएगा थिक और हाँ सल्योशन जरूरी नहीं है कि आपको हम जैसे बता रहें आपको वैसे ही बनाना है आपको अपने word में लिख करके जो आपका पेटन है उसी में बनाना है बस आपको कौनसेपट पुरा अच्छा से याद रखना है चलो भई question number 14 तो महाईजी है 14 को पढ़ने में देखो क्या बोल रहा है एक statement तो profit and loss दिया है सब चीज दिया है ठीक है देखो revenue from operation other income वगेरा सब चीज सब चीज question में दिया हुआ है और सबसे नीचे में देखो यहाँ पे दिया गया है net profit आप लोगों को समझा पाएं इसलिए देखो यहाँ पे जो है इसका answer है 50,000 अब जब हम लोग case follow statement बनाएंगे तो हमको इतना बड़ा format को देखके डरना नहीं है जब case follow statement बनाएंगे तो सबसे पहले हम लोगों को क्या चाहिए net profit या profit receive during the year तो देखो यह है हम लोगों का profit receive during the year कितना रुपया 35,000 नीचे से question बने expenses and losses में क्या क्या जूटेगा यह dividend जूटेगा कितने का 7,000 रुपया का provision for taxation 4,000 का provision for bad debts 2,000 रुपया का loss on sale of land 3,000 का goodwill return up 15,000 रुपया का और depreciation यह हो गया 4,000 का यानि dividend paid provision for taxation provision for bad debts loss on sale of land goodwill return up for depreciation यह सब non operating expenses and losses होता है और इन सब को जोड़ देना ठीक अब आप बोलो के sir इसके उपर यह जो rent और salary दिया है इसको क्यों नहीं घटा रहे है क्यों नहीं जोड़ रहे है क्योंकि rent और salary operating expenses होता है और हम लोग non operating को जोड़ते हैं तो यह तो operating है इसको हम लोग नहीं दिखाएंगे ठीक इसके बाद जोड़ देंगे इसके बाद minus कर आएंगे plus minus करेंगे plus minus करके जो answer आएगा उसको लिखेंगे हम लोग operating profit before working capital change उसके बाद aid करेंगे decrease in current assets increase in current liability कोई current liability नहीं है तो खाली छोड़ेंगे place करेंगे हम लोग increase in current assets decrease in current liability कुछ नहीं है minus छोड़ेंगे तो वो जो operating profit before working capital change हम लोगों का जो है वो 50,000 रुपिया आएगा ठीक है मेरा answer यहीं होगा कुछ नहीं करेंगे यह 35,000 में इन सभी को हम लोग जोड़ेंगे जोड़ करके इन तिन आइटम को घटाएंगे answer निकल क देखो भाई question number 15 भी बहुतीजी है from the following information prepared case flow statement यहां जो आपको जो दीख रहा है यह equities and liability assessed यह actual में vertical form balance sheet है new company एक 2013-2023 के regarding जो schedule 3 बना है उसमें एक नहीं balance sheet को बनाया जाता है vertical form balance sheet और यह कुछ नहीं है यह balance sheet है equities and liability का मतलब होता है capital or liability और company का जो भी capital or liability है उतको वो उपर द दिखाता है फिर नीचे आपने सारे assist को दिखाता है वो चाहे वो आपका fixed हो या current हो तंजीवल हो या intangible clear है तो हमको जो है year पहले देख लो question में year यहां पर 2019 और 20 दिया year सही दिया है मेरा हमको question देखके डरना नहीं है एक पूरा लंबा balance sheet है होने दो हमको क्या करना है balance sheet से हमको जो बनाना है वो ही बनाएंगे हमको क्या बनाना है हमको बनाना है case flow statement ठीक है अब जब case flow statement operating activity से बनाएगे तो बताओ ना सबसे पहले हमको क्या чाहिए हमको profit receive during the year चाहिए तो देखो ना ये क्या है profit receive during the year और देखो profit and loss balance है अस्टी हजार से कितना हो गया 1,ggak 30,000 तो profit receive during दूरिंग दाइयर कितना होगा 30,000 देखो ना 80,000 से 1,10,000 हो गया तो 30,000 रुपया है profit receive during the year हम लोगों का हो जाएगा 30,000 हो गया अब इसमें aid करेंगे non operating expenses and losses पॉस्चन में कुछ भी non operating expenses and losses नहीं दिया है तो खाली छोड़ेंगे फिर less करेंगे हम लोग non operating income and gain कुछ नहीं है त तो देखो यहां साप साप यह लिख रहा है मेरा कि यह मेरा क्या है current liability है ठीक है चलो भई current liability है trade payable 40,000 से 30,000 हो गया देखो ना 40,000 से 30,000 हो गया तो 10,000 से घट गया तो हम भी current liability को घटा देंगे 10,000 इसके बाद other current liability 40,000 से 45,000 हो गया तो 4,000 से बढ़ गया तो हम other current liability को पलस कर तो 守र्य म으면алась करेंगे sata आर्डिंग करेंगे तो रही चार थाजार रूपया पलुक्त कर्णिए अब देखो current exist में यह देखो ही पहले जाती क्या क्या है भाई है भेव बैस तीन तीस अजार से 353020000 해ार पंद्रा हजार रुपया से बढ़ गया इन्वेन्ट्री यानि से बढ़ गया, तो हम भी 10,000 रुपय से इसको घटा देंगे, इसके बाद case in case equivalent इसको नहीं दिखाया जाता है, हम बताएं थे, current assist में case in case equivalent नहीं जाता है, और current liability में bank overdraft और trade credit नहीं जाता है, ठीक है, चलो, हो गया, अब plus minus करेंगे, answer last में मेरा निकल करके लिल आएगा, देख during the year लिखना कितना रुपया, 30,000, इसके बाद aid करेंगे, non operating expenses and losses कुछ नहीं है, less करेंगे non operating income and gain कुछ नहीं है, तो plus minus करके यही 30,000 रुपया हम लोग का operating profit before working capital change आया, aid करेंगे decrease in current assist, increasing current liability, देखो aid less यह कर दिया, अगर current liability 5,000 जोडा और बाकी inventory 15,000 रुपया घटाया है, और trade payable 10,000 रुपया घटाया है, trade receable 10,000 घटाया है, और bills payable 10,000 घटाया है, तो 35,000 plus में है, 35,000 minus में है, तो last answer क्या आया, 0, 0 को 0 नहीं, nil लिखा जाता है, और लिख दिये case flow from operating activity, यानि इसको बना करके, ना तो case inflow हुआ, और ना ही case outflow है, आम जो है, वो balance पे है, आया समझ में ह हो गिया, ठीक है, चले, screenshot ले लो, बनाना होगा, बना लेना इसको, आगे बढ़ते हैं, question number 16, 16A, 16A, 16B, 16T, यह तो एकदम हलुआ है, जी, वाउती जी है, देखो क्या बोल रहा है, एकदम normal है, हिंदूस्तान chemical limited है, normal, हम लोग normally current assist और current liability को plus minus करके ना उसका amount निकालते थे, यहां सब rediment निकाल के दे दिया, और साब साब बोल भी दिया, कि कोण increase या कोण decrease हुआ, यह तो और इजी है, देखो, सबसे पहले क्या दिया है, operating profit before working capital change, 57,500, हमको सबसे पहले profit निकालना पड़ता है, फिर, add करते हैं non operating income in gain, less करते हैं non operating expenses and losses, less करते हैं non operating income in gain, इसके बाद जो है, operating profit before working capital change आता है, यहां direct operating profit before working capital change दे दिया है, तो मेरे लिए और अच्छा है, हम यहां direct दिखाएंगे, operating profit before working capital change, 57,500, अब उसमें aid करेंगे, decrease in current assessed, increase in current liability, तो यहां देखो, साब साब बोल रहा है, कि कौन सा current assessed, increase या decrease हुआ, साब साब लिख दिया, और कितना रुपिया say increase या decrease हुआ, वो भी लिख दिया, और इजी है, मिले लिए बस हमको posting कर देना है, जोड़ देना है, घटा देना है, answer आ गिया, चलो, तो भाई देखो, भाई डेटर्स, डेटर्स बोल रहा है, decrease हो रहा है, तो पलस करेंगे, 5000 रुपया को पलस करेंगे, stock, assessed होता है, increase हो रह हो रहा है, increase हो रहा है, तो पलस करेंगे, हम लोग, ठीक है, पलस करेंगे, 3200, और case and bank, case and bank current assessed होता है, कुछ नहीं करना इसको, case and bank, कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये case and case equivalent है, नहीं दिखाते हैं, बस answer हा गिया, देखो, ये बनाया होगा, जोड़ा है, शरी डेटर्स को 5000, और 65,700, लेस किया, देखो, बिल्स पेबल को, और लेस किया, स्टोक को, 4500, और 2000, तो 6500, को घटाया, तो 69,200 रुपया है, और देखो, यहाँ भी question में, case को नहीं दिखाया है, ये solution में, और दिखाएगा भी नहीं, क्योंकि case जो है, ये जो मेरा case था, ये हम लोगों का क्या है, case ये देखो, ये जो case in hand था, ये 20,000 का, ये case तो हम लोगों का, ये जो हम लोगों का case in case equivalent है, इसको नहीं दिखाया जाता है, नहीं दिखाएंगे, आया समझ में, 16 है, 16 भी 16 से, बहुत हीजी है, हर चीज का amount दिया रहेगा, निकाल के भी दिया रहेगा, बोल भी देगा, ब से ही है, देखो, सबसे पहले जब question बनाएंगे तो लिखेंगे net profit for current year, ये हम लोगों का एक लाग है, अब उसमें हम लोग एड करते है, non operating expenses and losses को, तो देखो, transfer to general reserve है, इसको एड कर देंगे, decrease in data, ये तो आगे घटेगा, अच्छा क्या क्या एड होगा, transfer to general reserve एड होगा, discount on issue of debenture, return up, ये जुटेगा, इसके बाद low sense sale of machinery, ये जुटेगा, यानि ये हम लोगों का जुटेगा 10,000 रुपया, ये जुटेगा 5,000 रुपया, ये जुटेगा 12,000, profit में क्या क्या जोडेंगे, profit में 10,000 रुपया का transfer to general reserve, क्योंकि ये non operating expenses and losses है, 10,000, discount on issue of debenture, non operating expenses and losses है, 5, जोडेंगे, loss on sale of machinery, non operating expenses and losses है, 12,000 जोडेंगे, किन सबको जोडेंगे, और घटाएंगे किसको, घटाएंगे, non operating income and gain, तो non operating income and gain में ये देखो, मेरा यहाँ पे क्या दिख रहा है, profit on sale of investment, ये जो 4,000 रुपया है, इसको घटाएंगे, घटा करके मेरा क्या निकल करके आएग operating profit before working capital change, देखो, वही किया है question, यहाँ पे लिखा गया है profit receive during the year, 1,00,00, transfer to general reserve को यही जोडा, आप यही जोडा आए नीचे जोडा तो जोड करके total आजाएगा 1,27,000, less देखो किया है, non operating income and gain, 4,000 को देखो, इस 4,000 रुपया को, इस 4,000 रुपया को देखो, यहाँ पे घटा गटा दिया ना ठीक है घटा दिया यहाँ पर इस 4000 रुपया को हम बोल रहे हैं इस 4000 रुपया को देखो non operating income and gain को घटा दिया फिक घटा करके क्या निकल करके आया एक लाग 23,000 रुपया का क्या आया operating profit before working capital change अब इसमें एड करेंगे decrease in current assist, increase in current liability तो कौन सा current assist, current liability increase या decrease हुआ तो देखो यहाँ पे साब साब बोल रहा है, तो कौन सा current assist, current liability है भाई तो decrease in data, data घट रहा है current assist होता है data, data घट रहा है तो इसको जोड़ेंगे 25,000 decrease in trade payable trade payable, current liability होता है current liability decrease हो रहा है, घट रहा है इसको हम लोग माइनिस करेंगे 20,000 increase in stock, stock current assist होता है current assist बढ़ रहा है current assist बढ़ रहा है तो हम लोग इसको माइनिस करेंगे 18,000 रुपया को बस हो गया, जोडने में सिर्फ एक चीज है 25,000 और घटाने में दो चीज है 20,000 और 18,000 जोडने में एक चीज है शिर्फ देखो आपका 25,000 और घटाने में 18,000 और 20,000 तो टोटल कितना घटेगा भाई, 38,000 तो पलस माइनिस करके last में 1,10,000 रुपया निकल करके आएगा और चूकी answer पलस में आया तो ये operating profit before working capital change होगा, आया समझ में हो गया, चलो, इसका screenshot ले लो और बना लेना, question बहुत simple है easy है, और हम नहीं चाहते हैं कि इसको बनाने में दोबारा आप लोग का time waste हो format याद है, पहले का practice है सब चीज है, question का solution बता दे रहे है copy में उसको note down कर लेना जहां आप अठकोगे, वहाँ solution को फिर से देख करके उसको बना लेना फिर भी अगर नहीं बनता है, तो comment box आपके लिए है comment करके हमको बताना कि ए sir, एक बार फिर से आप अपने तरफ से question बता दो तो हम बता देंगे, अगर कोई doubt नहीं होगा तो comment करके बता देना कि sir, next next part लाइए, इसका मतलब है investing activity बताइए, तो next video में हम लोग investing activity पढ़ना start कर देंगे, ठीक है, comment करके जरूर बता देना हमको, ठीक है sir, जी चलो एक last question है, हम लोगों का 16C यह रहा हम लोगों का 16C same उसी type का question है, देखो यह net profit है, हम लोगों का एक लाग रुपया का, इसमें क्या-क्या aid करते है, non operating expenses and losses, aid क्या-क्या होगा यहाँ पे, depreciation, non operating expenses and losses होता है, transfer to general reserve, goodwill return up, ठीक है, goodwill return up, हाँ, यह तीन चीज जुटेगा और less क्या होगा, तो देखो यह मेरा less होगा, यहाँ पे मेरा gain on sale of machinery, यह जो है, 3000 रुपया मेरा loss हो, less होगा, ठीक है, इन सब को plus minus करके, operating profit before working capital change मेरा आ गिया, इसके बाद decrease in current assist, increase in current liability को जोड़ेंगे घटाएंगे, increase in data data बढ़ रहा है, data current assist होता है, बढ़ रहा है, तो घटाएंगे, increase in creditor, creditor बढ़ रहा है, creditor current liability होता है, liability बढ़ रहा है, तो plus करेंगे, increase in prepared expenses, prepared expenses, current assist होता है, current assist increase हो रहा है, तो हम घटाएंगे, decrease in bills receable, bills receable, current assist होता है, current assist घट रहा है, तो हम लोग इसको plus करेंगे, decrease in bills stable, bills stable, current liability होता है, और यह घट रहा है, घट रहा है तो हम घटाएंगे इसके बाद decrease in outstanding expenses current liability होता है current liability घट रहा है तो हम भी इसको क्या करेंगे घटाएंगे फलस माइनिस करेंगे answer निकल करके मेरा आ जाएगा ठीक है देखो screenshot लो इसका same इसका solution है रहा same देखो उसी का solution है ठीक है अभी जो समझाए सेम उसका solution है ठीक है हो गया हो गया last में total जो है पलस माइनिस करके एक लाग चोवन हजार आठ सो रुपया मेरा आएगा और एक लाग चोवन हजार आठ सो रुपया चुकी क्या है मेरा पलस में है तो इसको बोलेगे operating profit before working capital आगिया समझ में हो गया वीडियो पसंद आई है लाइक करो share करो comment करो कोई डिकट डाउट परिसानी है comment करके बताओ जिन student को समझ में नहीं आया इसका मतलब है कि operating activity indirect method का format आप लोगों को याद नहीं है format याद नहीं है तो पहले के starting का वीडियो देखना जिसमें इसके बाद अगर आ गिया है समझ में तो नेक्स वीडियो के लिए हमको comment करके बता देना कि sir investing activity बताइए नेक्स वीडियो लाइए तो नेक्स वीडियो में हम लोग investing activity आपका पढ़ेंगे ठीक है जी चलो बाए टेक कियर